या फिर पैंसठ से जो है इक्यानवे। तो जवाब यहाँ पर पहला में जवाब क्या हो जाएंगे, तो 1945 से जो है यहाँ पर 1991 तक यहाँ पर शीत युद्ध का जो है कालखंड था। तो ऑप्शन नंबर जो है सी को आप लोग यहाँ पर करेक्ट आंसर करेंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर दो नंबर में आता है कि क्यूबा का मिसाइल संकट निम्न में से किससे संबंधित था। क्यूबा का जो मिसाइल संकट था वो निम्न में से किससे संबंधित था? ब्रिटेन, सोवियत संघ, जर्मनी या फिर फ्रांस। आप लोग दो नंबर सवाल का जवाब लगाएंगे जल्दी से। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा बाबू, ठीक है। सही बच्चे जल्दी जल्दी आप लोग आंसर बताइए कि इस सवाल का जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर वो क्या हो जाएंगे। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर जो जवाब होंगे दो नंबर सवाल का जवाब ये हो जाएंगे सोवियत संघ, ऑप्शन नंबर बी वाले करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला सवाल यहाँ पर तीन नंबर में आता है कि बर्लिन की दीवार गिरी थी, जो बर्लिन की दीवार थी वो कब गिरी थी, इसके बारे में आप लोग को यहाँ पर पूछा गया, तो कब गिरी थी आप लोग बताएंगे जल्दी से। उन्नीस सौ जो है नवासी में, ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ इक्यानवे या फिर उन्नीस सौ बानवे में। आप सही बच्चे जल्दी से आंसर बताइएगा इसका, ठीक है। फटाफट से आप लोग आंसर बताएंगे यहाँ पर कि इस सवाल का जो जवाब होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर वो क्या हो जाएंगे, ठीक है। सही बच्चे को आंसर करना है यहाँ पर जल्दी से, फटाफट से आप लोग आंसर बताइएगा यहाँ पर जल्दी से। सही बच्चे, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया बच्चों। चलिए आवाज जा रहा है बढ़िया से आप सही बच्चों तक, चलिए बताइएगा सही बच्चे यहाँ पर। चलिए बिल्कुल आवाज तो जा रहा है। तीन नंबर सवाल का जो जवाब होंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एटी नाइन में आपका यहाँ पर जवाब सही हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो अगला सवाल देखिए यहाँ पर जो है चार नंबर में सवाल आता है कि नाथूलाल दर्रा, ठीक है, नाथुला दर्रा भारत को उसके किस पड़ोसी देश से जोड़ता है? यहाँ पर पाकिस्तान को जोड़ता है, नेपाल को जोड़ता है, चीन को जोड़ता है, फिर श्रीलंका को जोड़ता है। इस प्रश्न का जवाब लगाएंगे आप लोग जल्दी से। यहाँ पर जवाब क्या होगा चार नंबर सवाल में, तो प्यारे बच्चे यहाँ पर ध्यान देंगे आप लोग, चार नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर, ये देखिए चीन होगा, ठीक है। क्या होगा सर, तो चीन आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर पांच नंबर में आता है कि भारत ने किस पड़ोसी देश में भारतीय शांति सेना भेजा था? तो यहाँ पर जो है पाकिस्तान होगा सही उत्तर, नेपाल होगा, बांग्लादेश या फिर श्रीलंका हो जाएगा। पांच नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे, सही बच्चे जल्दी से आंसर लगाएंगे। और अपने प्यारे मित्रों के साथ इस क्लास को जो है एक बार सभी बच्चे जल्दी से शेयर कीजिएगा। और जितने भी बच्चे हैं जो अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए सही बच्चे लाइक कीजिएगा। जो बच्चे नए हैं बाबू आप लोग इस चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और आप लोग टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप जरूर से ज्वाइन करेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। और यहाँ पर एक नंबर आपको दिख रहा होगा, इस नंबर पर आप लोग जो है व्हाट्सएप मैसेज करके आप लोग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बाबू यहाँ पर बताइएगा सही बच्चे पांच नंबर का जवाब क्या हो जाएगा। तो पांच नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे प्यारे बच्चे यहाँ पर राइट आंसर श्रीलंका को जोड़ता है। आ, तो यहाँ पर जो है भारतीय शांति सेना जो भेजा गया था वो श्रीलंका में भेजा गया था। ऑप्शन नंबर जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल छह नंबर में आता है कि भारत और बांग्लादेश के बीच मुख्य मुद्दा जो था, जो मुख्य मुद्दा था वो कौन सा मुद्दा था? जल विवाद का मुद्दा था, सीमा विवाद का मुद्दा था, आतंकवाद का मुद्दा था, या फिर जो है यहाँ पर इनमें से कोई भी नहीं। तो छह का जवाब क्या होगा जल्दी से बताइए। छह नंबर सवाल का जवाब यहाँ पर क्या होंगे प्यारे बच्चे, तो छह का जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर, ये देखिए जल विवाद, ठीक है, वाटर विवाद, यहाँ पर जो वाटर प्रॉब्लम का विवाद था यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल यहाँ पर दस सात नंबर में आता है कि दस दिसंबर को क्या मनाया जाता है। दस दिसंबर को क्या मनाया जाता है, आप सही बच्चे जल्दी से जो है आप लोग आंसर बताइएगा फटाफट से, ठीक है। मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, पर्यावरण दिवस, महिला दिवस या फिर मजदूर दिवस, आप सही बच्चे बताएंगे। सेवन नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर ये क्या होंगे प्यारे बच्चे। चलिए बहुत ही बढ़िया, काफी बच्चों का कमाल का आंसर यहाँ पर आना शुरू हो चुका है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया।
चलिए जल्दी से बताइए यहाँ पर सात नंबर सवाल का जवाब क्या होगा? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे मानवाधिकार दिवस, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर आठ नंबर में आता है कि स्टॉकहोम सम्मेलन संबंधित है पर्यावरण से, महिला अधिकारों से, मानवाधिकारों से या फिर इनमें से कोई भी नहीं। आठ नंबर जवाब का क्या हो जाएगा, सॉरी आठ नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे आपके यहाँ पर? सही बच्चे बताएंगे जल्दी से। इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा बाबू यहाँ पर करेक्ट आंसर ये क्या होंगे, है ना। तो काफी बच्चों का आंसर बहुत बढ़िया है। तनु जी गुड इवनिंग बाबू। चलिए जवाब लगाइए, आठ नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे? तो राइट आंसर पर्यावरण से जो है स्टॉकहोम सम्मेलन का संबंध है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए को आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अगला सवाल नौ नंबर में आता है आपका कि निम्न में से किससे किसे जो है सबसे पहले भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? सबसे पहले जो है भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया था? C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad, S Radhakrishnan, Pandit Jawaharlal Nehru. तो बच्चा बताएंगे सही बच्चे यहाँ पर नौ नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, है ना। तो जवाब हो जाएंगे आपके C Rajagopalachari, option number A वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर दस नंबर में आता है कि भारतीय संघ जनसंघ के संस्थापक कौन थे? महात्मा गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस, श्यामा प्रसाद मुखर्जी या फिर दीनदयाल उपाध्याय। दस का जवाब क्या होगा बाबू? चलिए दस नंबर सवाल का जवाब यहाँ पर क्या होंगे आपके, जल्दी से बताइएगा फटाफट से। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा प्यारा बच्चा आपका यहाँ पर Shyama Prasad Mukherjee, option number C वाले करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला सवाल यहाँ पर ग्यारह नंबर में आता है कि बर्लिन की दीवार का निर्माण किसका प्रतीक था? शीत युद्ध का चरमोत्कर्ष, द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ, शीत युद्ध का अंत या फिर द्वितीय विश्व युद्ध का अंत। ग्यारह का जवाब क्या होंगे यहाँ पर, ठीक है। ग्यारह नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएंगे? तो प्यारे बच्चों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो जवाब होंगे आपके सही उत्तर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर शीत युद्ध का चरमोत्कर्ष, ऑप्शन नंबर ए वाला को आप लोग यहाँ पर राइट आंसर कीजिएगा, ठीक है। और सही बच्चे को ध्यान देना है कि आप सही बच्चे इस क्लास में जितने भी बच्चे इस क्लास में जुड़े हैं, सही बच्चे आप लोग जो है इस क्लास को लाइक करेंगे जल्दी से जल्दी। आपका लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है, तो आप सही बच्चे जल्दी से लाइक करेंगे। साथ में आप लोग इस क्लास को जो है अपने प्यारे मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, साझा कर दीजिएगा। साथ में आप लोग इस चैनल पर नए हैं बाबू, आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कीजिएगा। और आप लोग जितने भी बच्चे हैं जल्दी से एक बार अपने दोस्तों को इस क्लास में जुड़ाने का काम करेंगे, ठीक है। और आप लोग जल्दी जल्दी लाइव लाइव चैट में आप लोग आंसर बताइएगा, ठीक है। लाइव चैट में आप लोग को जल्दी से आंसर बताना है। तो आपको जो है अगला सवाल लेकर के आते हैं यहाँ पर बारह नंबर में कि उन्नीस सौ पचपन में वर्षा संधि में कौन सा देश सदस्य नहीं था? सोवियत संघ, पोलैंड, पश्चिमी जर्मनी या फिर पूर्वी जर्मनी। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा बाबू यहाँ पर? तो बारह नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर पश्चिमी जर्मनी, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर जो है तेरह नंबर में आपका आता है सवाल, दूसरी पर दुनिया के देशों में किस प्रकार के देश आते हैं? पूंजीवादी देश, विकासशील देश, गुटनिरपेक्ष देश या फिर जो है साम्यवादी देश, ठीक है। चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं। तेरह का जवाब यहाँ पर क्या होगा आपका? तो इस प्रश्न का जो उत्तर होंगे आपके करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे साम्यवादी देश, ऑप्शन नंबर जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल यहाँ पर चौदह नंबर में आता है कि शंघाई सहयोग संगठन में कितने देश शामिल हैं? चार है, पांच है, छह या फिर आठ है। चौदह का जवाब यहाँ पर क्या होगा? तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएंगे आपके करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे आठ, ठीक है। आठ देश यहाँ पर शामिल हैं, तो ऑप्शन नंबर जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल पंद्रह में आता है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा एक देश नाटो का सदस्य है? तो चीन है, रूस है, भारत है, फिर ब्रिटेन है। पंद्रह का जवाब यहाँ पर क्या होगा? ठीक है, पंद्रह नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके यहाँ पर करेक्ट आंसर वो क्या हो जाएंगे? सही बच्चे बताइएगा। चलिए जल्दी से सही बच्चे यहाँ पर आंसर बताएंगे प्यारे बच्चे, जल्दी जल्दी सही बच्चे को आंसर बता देना है, ठीक है। जल्दी से आप लोग यहाँ पर बताएंगे, ठीक है।
ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पंद्रह का जो जवाब होगा बाबू बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर बढ़िया से आंसर ब्रिटेन, ठीक है। क्या जवाब होगा हमारा, तो ब्रिटेन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी वाले। क्लियर है। अगला सवाल देखिएगा आप लोग यहाँ पर सोलह नंबर सवाल देख रहे हैं। इस प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया कि संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य हैं, ठीक है। राज्यों का संख्या जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में कितना है, तो उनचास है, पचास है, इक्यावन या फिर बावन है। बताएंगे सभी बच्चे जल्दी से। इस सवाल का जो जवाब होगा बाबू राइट आंसर ये क्या होंगे आपके, ठीक है। सही बच्चे को जल्दी से आंसर करना है, फटाफट से आंसर बताइएगा आप लोग यहाँ पर। इस प्रश्न का जो जवाब होगा बिल्कुल सही उत्तर ये क्या होंगे, तो राइट आंसर हो जाएगा प्यारा बच्चा आपका यहाँ पर पचास, ठीक है, फिफ्टी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्लियर है सही बच्चों को, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। अगला सवाल सत्रह में आता है आपका यहाँ पर कि किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया, तो ब्रिटेन, फ्रांस, जर, पश्चिमी जर्मनी या फिर इटली, है ना। तो इस सवाल का जवाब क्या होंगे हमारे, तो इस प्रश्न का जो जवाब होगा आपका यहाँ पर सत्रह नंबर में जवाब हो जाएंगे फ्रांस, ठीक है। फ्रांस जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाले। क्लियर है। अगला सवाल यहाँ पर जो है अठारह नंबर में आता है कि बराक ओबामा किस देश के राष्ट्रपति थे, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस या फिर जर्मनी। अठारह का जवाब क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएंगे अठारह नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे प्यारे बच्चे राइट आंसर आपके यहाँ पर अमेरिका, ठीक है, अमेरिका जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आ जाता है आपके यहाँ पर उन्नीस नंबर में, जिसमें पूछा गया कि ग्यारह सितंबर दो हज़ार एक को निम्नलिखित में से कौन सी घटना घटी थी। भारतीय संसद पर जो है आतंकवादी हमला हुआ था, होटल ताज पर आतंकवादी हमला हुआ था, विश्व व्यापार केंद्र पर आतंकवादी हमला हुआ था, इनमें से कोई भी नहीं। तो उन्नीस का जवाब क्या है यहाँ पर, उन्नीस नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर वो क्या होंगे, आप सही बच्चे बताइएगा जल्दी से। इस सवाल का जो जवाब होगा बाबू यहाँ पर, इस सवाल का जो जवाब हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर ये क्या होंगे, चलिए बताएंगे जल्दी से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो देखिए उन्नीस का जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर, ये देखिएगा विश्व व्यापार केंद्र पर आतंकवादी हमला, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल बीस नंबर में आता है आपका यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस देश ने खुले द्वार की नीति अपनाई, भारत ने, ब्रिटेन ने, पाकिस्तान या फिर जो है चीन ने। तो बीस का जवाब क्या होगा यहाँ पर, बीस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे, तो राइट आंसर हो जाएगा प्यारा बच्चा आपका यहाँ पर चीन ने, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जो कि खुले द्वार का नीति अपनाई थी चीन ने, ऑप्शन नंबर डी वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर इक्कीस नंबर में आता है कि किस देश ने सुरक्षा परिषद में सर्वाधिक बार निषेधाधिकार का प्रस्ताव किया, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, रूस या फिर यहाँ पर जो है फ्रांस होगा। तो इक्कीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इस सवाल का जवाब क्या होंगे आपके, जल्दी जल्दी बताइएगा, इस सवाल का जवाब क्या होगा। राइट आंसर हो जाएंगे रूस, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल जो है बाईस नंबर में आता है आपका यहाँ पर, भारत परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर क्यों नहीं करता है, तो भारत जो है परमाणु बमों का प्रसार चाहता है, वह इसे भेदभावपूर्ण मानता है, तो यहाँ पर जो है गुट निरपेक्षता की नीति प्रभावित होगी, है ना, या फिर जो है यहाँ पर इनमें से कोई भी नहीं। तो बच्चों यहाँ पर जवाब क्या लगाएंगे आप लोग, जल्दी से बताइए। बाईस का जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, जल्दी जल्दी सही बच्चे आंसर लगाइएगा। और जितने भी प्यारे बच्चे अपने प्यारे मित्रों को इस क्लास में जो है जल्दी से जुड़ाने का काम करेंगे, ठीक है, फटाफट से इस क्लास में जुड़ाने का काम करेंगे। साथ में आप लोग इस क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे क्लास को। जो बच्चे नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट कीजिएगा। और यहाँ पर बाईस नंबर सवाल जो आपको दिख रहा है, इस प्रश्न का जो जवाब होंगे प्यारे बच्चे राइट आंसर ये हो जाएंगे आप यहाँ पर, वह इसे भेदभावपूर्ण मानता है, तो ऑप्शन नंबर बी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर तेईस नंबर में आता है आपका कि बांग्लादेश को भारत ने कब मान्यता दी थी, तो उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर या फिर उन्नीस सौ बहत्तर में। तो बच्चों तेईस का जवाब क्या होगा, तेईस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे आपके यहाँ पर, तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर चौबीस नंबर में आता है कि संयुक्त राज्य संघ के संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव बान की मून किस देश के हैं, ठीक है। बान की मून जो है वो किस देश के हैं, तो अमेरिका के हैं, ब्रिटेन के, चीन के या फिर दक्षिण कोरिया के। चौबीस का जवाब क्या होगा यहाँ पर, चौबीस नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे प्यारे बच्चे, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सही उत्तर वो हो जाएंगे आपके दक्षिण कोरिया, ऑप्शन नंबर डी वाले सही उत्तर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल यहाँ पर पच्चीस में आता है कि अठारहवां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था, भारत में, काठमांडू में, पाकिस्तान या फिर श्रीलंका में। पच्चीस का जवाब क्या होगा, चलिए पच्चीस नंबर सवाल का जवाब लगाइए बाबू जल्दी से, सही बच्चे पच्चीस नंबर सवाल का जवाब लगाइएगा। ओके, तो यहाँ पर जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे, राइट आंसर आपके यहाँ पर काठमांडू, ऑप्शन नंबर बी वाला सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल आपके यहाँ पर जो है छब्बीस नंबर में आता है कि विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो यहाँ पर छब्बीस जनवरी को, पंद्रह अगस्त को, एक मई को या फिर जो है दस दिसंबर को। तो बच्चों राइट आंसर क्या होंगे, अठारहवां सार्क सम्मेलन जो है, सॉरी विश्व मानवाधिकार कब मनाया जाता है, तो यहाँ पर जवाब आप लोग को बिल्कुल बता चुके हैं पहले ही, तो जवाब हो जाएगा दस दिसंबर को मनाया जाता है, दस दिसंबर आपके यहाँ पर correct answer option number D में हो जाएंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर आ जाता है, सही बच्चे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्या है सवाल हमारा कि नाटो की स्थापना किस वर्ष हुई, ठीक है। नाटो का जो स्थापना हुआ वो कौन से वर्ष में हुआ था, इस प्रश्न का जवाब क्या होंगे, वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस, सैंतालीस, उनचास या फिर पचास में हुआ था। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर जो जवाब होंगे आपके सत्ताईस नंबर सवाल में, इस प्रश्न का जो जवाब है करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके वर्ष उन्नीस सौ उनचास में, नाइनटीन जो है फोर्टी नाइन आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल यहाँ पर जो है अट्ठाईस नंबर में आता है कि दक्षेस की स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ नब्बे या फिर दो हजार आठ में। तो बच्चे यहाँ पर अट्ठाईस नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके राइट आंसर ये क्या हो जाएंगे, तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अट्ठाईस नंबर सवाल का जवाब ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे उन्नीस सौ पचासी में, नाइनटीन एटी फाइव में जो है आपका यहाँ पर दक्षेस का स्थापना हुआ था, ठीक है। अगला सवाल के देखें जल्दी से, चलिए अट्ठाईस नंबर सवाल का जवाब आप लोग को मिल चुका है। अगला सवाल देखिए आप लोग, यहाँ पर जवाब आ जाता है, आप लोग को जल्दी से बताना है, ठीक है, जवाब आप लोग को जल्दी से बताना है यहाँ पर। ओके चलिए बाबू जवाब लगाइए जल्दी से। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहां पर है बताइएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का जो मुख्यालय है वो कहां पर है, मनीला में, जगराता में, ठीक है, पेरिस में या फिर वाशिंगटन में। सही बच्चे को जल्दी से आंसर करना है बाबू यहाँ पर। और जो बच्चे अभी तक इस प्रश्न को जल्दी से आंसर नहीं कर रहे हैं, आप सही बच्चे से नम्र निवेदन है कि आप लोग जल्दी जल्दी क्लास को जो है एक बार शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और जल्दी जल्दी आप लोग आंसर बताइए, ठीक है। उनतीस का जो जवाब होगा बाबू राइट आंसर यहाँ पर सही उत्तर ये हो जाएंगे वाशिंगटन, ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर। अगला सवाल तीस नंबर में आता है कि किसकी सिफारिश पर महासभा महासचिव की नियुक्ति करता है, ठीक है, सुरक्षा परिषद, आर्थिक व सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय या फिर जो है न्यासी परिषद। तो बच्चों तीस का जवाब क्या होगा, तीस नंबर सवाल का जवाब आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे, तो सही बच्चे बताइएगा राइट आंसर आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे प्यारे बच्चे। तो यहाँ पर जो है तीस का जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर, ये देखिए सुरक्षा परिषद, ऑप्शन नंबर ए वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर इकतीस नंबर में आता है कि किस देश ने सुरक्षा परिषद में निषेधाधिकार को सर्वाधिक बार प्रयोग किया है, तो यूएसए, ठीक है, यूएसए ने किया है, फ्रांस ने किया है, रूस ने किया है या फिर जो है चीन ने किया है। तो बच्चों यहाँ पर जो जवाब होंगे आपके इकतीस नंबर सवाल में, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा राइट आंसर रूस, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर। अगला सवाल आपके यहाँ पर बत्तीस नंबर में आता है कि निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग नहीं है, महासभा, सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, यूनिसेफ। तो बताएंगे बत्तीस का जवाब, यहाँ पर बत्तीस नंबर सवाल का जवाब क्या होगा आपका, जल्दी जल्दी सही बच्चे आंसर कीजिएगा। यहाँ पर बत्तीस नंबर सवाल का जो जवाब होंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे, तो सही उत्तर हो जाएगा बाबू यूनिसेफ, ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल तैंतीस में आता है आपका यहाँ पर सवाल कि भारत में पहला परमाणु परीक्षण कब हुआ था, उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर या फिर उन्नीस सौ में। जवाब लगाइए जल्दी से। संगीता कुमारी जी गुड इवनिंग बाबू, जल्दी से तैंतीस का जवाब लगाएंगे आप लोग, जल्दी जल्दी फटाफट से आप लोग आंसर बताइएगा। तैंतीस का जो जवाब होगा आपका यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी नाइनटीन सेवेंटी फोर में, ठीक है। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, तो बी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर आता है चौंतीस नंबर में सवाल, ठीक है। तो आपके यहाँ पर जो है चौंतीस नंबर में सवाल क्या पूछ रहा है आपसे कि संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में किस व्यवस्था को स्थान दिया गया था, सत्ता का संतुलन, शांति स्थापना, शांति निर्माण या फिर सामूहिक सुरक्षा, ठीक है। तो चौंतीस का जवाब आप लोग को जल्दी से लगाना है। इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएगा बाबू यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, जवाब हो जाएगा सामूहिक सुरक्षा, ठीक है। आपका ऑप्शन नंबर डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला सवाल आपका यहाँ पर पैंतीस नंबर में आ रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान निशस्त्रीकरण आयोग कब बना था, यहाँ पर उन्नीस सौ पैंतालीस, बावन, उन्नीस सौ साठ या फिर उन्नीस सौ पैंसठ में बना था। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर ध्यान दीजिए पैंतीस नंबर सवाल का जो जवाब होगा आपका यहाँ पर वो क्या हो जाएंगे आपके, तो सही उत्तर है आपका यहाँ पर उन्नीस सौ बावन, ठीक है। नाइनटीन फिफ्टी टू में जो है यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान निशस्त्रीकरण आयोग बना था, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी को आप लोग यहाँ पर करेक्ट आंसर करेंगे, ठीक है। अगला सवाल यहाँ पर छत्तीस में आता है कि गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे, पूर्वी क्षेत्र बिहार का जो क्षेत्र है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, बिहार का क्षेत्र है, इधर झारखंड है, है ना। तो आप लोग बताएंगे यहाँ पर कि पूर्वी क्षेत्र से भेजा जाता था, ठीक है, या फिर पश्चिमी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र या फिर दक्षिणी क्षेत्र। सही बच्चे बताएंगे यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब क्या होगा आपका। छत्तीस नंबर सवाल का जो जवाब होंगे प्यारे बच्चे यहाँ पर राइट आंसर ये हो जाएंगे पश्चिमी क्षेत्र, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर जो है सैंतीस नंबर में आता है कि भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई है, तो उन्नीस सौ नब्बे के दशक में, उन्नीस सौ सत्तर के दशक में, उन्नीस सौ साठ के दशक या फिर उन्नीस सौ अस्सी के दशक में। तो प्यारे बच्चों सैंतीस का जवाब क्या है आपका यहाँ पर, सही बच्चे बताएंगे जल्दी से इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। तो सैंतीस का जो जवाब हो जाएंगे प्यारे बच्चे राइट आंसर यहाँ पर उन्नीस सौ नब्बे के दशक में भूमंडलीकरण की शुरुआत की, की गई थी। तो यहाँ पर जो है उन्नीस सौ नब्बे वाला दशक जो है सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए को करेक्ट करेंगे। उसके बाद अड़तीस नंबर सवाल देखिए, अमेरिका, अमेरिका का पता किसने लगाया था, मैगलन ने, वास्को डी गामा, कोलंबस या फिर हेनरी ने लगाया था पता। तो बच्चों यहाँ पर जवाब क्या होंगे आपके, चलिए बताएंगे जल्दी से सही बच्चे यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा अड़तीस नंबर सवाल में जवाब, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे कोलंबस, कोलंबस जो है आपके यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है आपको यहाँ पर। अगला सवाल उनचालीस नंबर में आता है कि अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना किसने की, जवाहरलाल नेहरू, सहजानंद सरस्वती, सरदार पटेल या फिर चौधरी चरण सिंह। उनचालीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस सवाल का जवाब क्या होगा, तो राइट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे सहजानंद सरस्वती जी, तो ऑप्शन नंबर बी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर जो है चालीस नंबर में आता है आपका कि विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए होता है, तो तीन वर्ष के लिए, छह वर्ष के लिए, पांच या फिर जो है सात वर्ष के लिए। सही बच्चे बताएंगे यहाँ पर इस सवाल का जो जवाब होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे, तो प्यारे बच्चों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा छह वर्ष के लिए, ठीक है, सिक्स ईयर जो है आपके यहाँ पर correct answer option number B वाला हो जाएगा। अगला सवाल आपके यहाँ पर जो इकतालीस नंबर में आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार अंतःकरण की स्वतंत्रता पर बल देता है, अंतःकरण की स्वतंत्रता पर जो बल देता है वो कौन सा अधिकार है जी, सामाजिक अधिकार है, राजनीतिक अधिकार है, आर्थिक अधिकार है या फिर जो है नैतिक अधिकार है। सही बच्चे इकतालीस नंबर सवाल का जवाब लगाएंगे, ठीक है। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, तो प्यारे बच्चों यहाँ पर ध्यान दीजिए, जवाब हो जाएगा नैतिक अधिकार, ठीक है, नैतिक अधिकार जो है आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। आप लोग यहाँ पर बढ़िया से जो है याद रखिएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल आपका यहाँ पर आता है बयालीस नंबर में कि भारतीय संसद के उच्च अथवा द्वितीय सदन का क्या नाम है, ठीक है, लोकसभा, राज्यसभा, विधान परिषद या फिर सर्वोच्च न्यायालय। बयालीस का जवाब यहाँ पर क्या होगा आपका, तो सही बच्चे बताएंगे जल्दी से इस प्रश्न का क्या उत्तर है जी, तो राइट आंसर हो जाएगा राज्यसभा। राज्यसभा जो है आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जवाब आपको लग गया है। आगे बढ़ेंगे, सवाल देखिए तैंतालीस नंबर में सवाल है कि बिहार विधान परिषद में सदस्यों की कितनी संख्या होती है। बिहार विधानसभा विधान परिषद जो होता है उसमें कितना संख्या होता है, तो जल्दी से बताइए, सदस्यों का संख्या पूछ रहा है बाबू यहाँ पर, दो सौ सतासी, पंचानवे, दो सौ तैंतालीस या फिर जो है यहाँ पर पचहत्तर। तो तैंतालीस नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे राइट आंसर आपके यहाँ पर जो है पचहत्तर, ऑप्शन नंबर डी वाला करेक्ट आंसर है। अगला सवाल चौवालीस में आता है आपका यहाँ पर भारतीय न्यायपालिका का शीर्ष न्यायालय कौन है यहाँ पर, ठीक है, शीर्ष जो है न्यायालय कौन है, आपका जवाब यहाँ पर क्या होगा, उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, जिला न्यायालय या फिर जो है इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होंगे आपके, जल्दी जल्दी बताइएगा आप लोग यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा। चौवालीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएंगे आपके सही उत्तर जो हो जाएंगे वो क्या होगा, ठीक है। बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी वेरी नाइस, बहुत ही शानदार। सुमन कुमार गुड इवनिंग। चलिए जल्दी से आप लोग आंसर कीजिएगा। यहाँ पर जो है चौवालीस नंबर सवाल का जवाब, यहाँ पर जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे, सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन नंबर बी वाला करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल यहाँ पर पैंतालीस में आता है कि भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संशोधन संबंधित है, ठीक है, ग्राम पंचायत से, पंचायती राज से, नगर पालिका से या फिर नगर निगम से। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएंगे, जल्दी जल्दी बताइए। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो बच्चों यहाँ पर 45 नंबर सवाल जो आप लोग देख पा रहे हैं, इस प्रश्न का जो जवाब होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चों, पंचायती राज से जो यहाँ पर भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संशोधन जो हुआ था वो पंचायती राज से संबंधित था, ठीक है। तो यहाँ पर जो जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी वाले आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। चलिए रघु कुमार जी वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चे, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सही बच्चों को जल्दी से आंसर करेंगे बाबू। यहाँ पर छियालीस नंबर सवाल आ चुका है कि संविधान द्वारा किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया है, तो अंग्रेजी, उर्दू, हिंदी या फिर हिंदुस्तानी। छियालीस नंबर सवाल का जवाब यहाँ पर क्या होंगे आपके, ठीक है, फटाफट से आंसर बताइएगा जल्दी से। इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएगा आपका बिल्कुल सही उत्तर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे यहाँ पर हिंदी, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ेंगे, सैंतालीस नंबर सवाल देखिए, कौन संविधान संशोधन शहरी स्थानीय शासन से जुड़ा है, तो पचहत्तरवां, चौहत्तरवां, तिहत्तरवां या फिर बहत्तरवां, जवाब लगाइए जल्दी से, सही बच्चे जवाब लगाइए यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब क्या होगा आपका, ठीक है। सैंतालीस नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चों यहाँ पर चौहत्तरवां, ठीक है, सेवेंटी फोरवां जो है आपके यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाले सही उत्तर, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे देखिए, सवाल आपका अड़तालीस नंबर में आता है आपका यहाँ पर, इसमें आपसे पूछा गया है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। इजराइल अंसारी जी, चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग यहाँ पर। 48 नंबर सवाल पे जवाब लगाइएगा, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, 1905 में, 1906 में, 1907 या फिर 1908 में, है ना। तो यहाँ पर जो जवाब होगा आपका, काफी बच्चों का आंसर 1906 है, बहुत ही बढ़िया बच्चे, वेरी नाइस, ये आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाले आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। रोहित कुमार जी गुड इवनिंग बाबू। अगला सवाल देखिएगा आप लोग यहाँ पर जो है उनचास नंबर में सवाल आता है कि किस आंदोलन से आंदोलन ने आंध्र प्रदेश के लिए जो है स्वायत्त प्रदेश की मांग की थी, ठीक है। किस आंदोलन ने आंध्र प्रदेश के लिए जो है स्वायत्त प्रदेश की मांग की जो है यहाँ पर मांग की थी। तो यहाँ पर जो जवाब होगा आपका तेलंगाना आंदोलन, विशाल आंध्र आंदोलन, रेड रिबन आंदोलन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जवाब क्या है जल्दी से बताएंगे आप लोग। चलिए जल्दी से उनचास नंबर सवाल का जवाब लगाइए बाबू यहाँ पर। इस प्रश्न का जो जवाब होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे आपके विशाल आंध्र आंदोलन, ऑप्शन नंबर नंबर जो बी वाला है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल देखिए पचास नंबर में सवाल आता है कि संविधान की प्रस्तावना में बंधुता बंधुता का आदर्श क्यों रखा गया है। तो यहाँ पर सामाजिक विकास हेतु, सामाजिक न्याय हेतु, स्वतंत्रता हेतु या फिर राष्ट्रीय एकता हेतु, है ना। तो इस प्रश्न का जवाब लगाना है जल्दी से, सही बच्चे आंसर लगाइएगा। और जितने भी प्यारे बच्चे हैं बाबू आप लोग इस क्लास को अभी तक अगर लाइक नहीं किए तो आप सही बच्चे से नम्र निवेदन है, आपसे गुजारिश किया जाता है कि आप लोग इस क्लास को जल्दी से जल्दी लाइक करें। बीस लाइक आप सही बच्चे को मिलकर के पूरा करना है, टारगेट आप लोग को दिया जाता है, ठीक है। तो आप लोग इस टारगेट को जल्दी से पूरा करेंगे और यहाँ पर मैं आप लोग को और भी प्रश्न बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सही बच्चे बढ़िया से प्रश्न उत्तर लगाइएगा, ठीक है। जो बच्चे नए हैं बाबू आप लोग इस चैनल पर, तो सही बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट कीजिएगा, साथ में आप लोग इस क्लास को एक बार शेयर कर दीजिएगा अपने अपने प्यारे प्यारे मित्रों के साथ, ठीक है। तो पचास नंबर सवाल जो आपका यहाँ पर दिख रहा है, इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा बाबू राइट आंसर यहाँ पर राष्ट्रीय एकता हेतु, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सही बच्चे को? चलिए और भी क्वेश्चन आप लोग देखना चाहते हैं मुझे एक बार कमेंट करके बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं। आप लोग यहाँ पर देखिएगा इक्यावन नंबर सवाल थोड़ा सा जो है गड़बड़ है तो इसको छोड़ देते हैं, आगे देखते हैं। बावन नंबर सवाल आपका यहाँ पर है कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन जो है किया गया है, ठीक है। तो किसमें किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ सत्तर में, तीन सौ सड़सठ में, तीन सौ छप्पन या फिर तीन सौ बावन में, है ना। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर बावन में क्या होगा आपका, जल्दी से बताइए। इस प्रश्न का जवाब क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपके यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर अनुच्छेद अड़सठ, ठीक है, तीन सौ अड़सठ, ओके। तो यहाँ पर जवाब जो है ऑप्शन नंबर बी वाला बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला सवाल यहाँ पर तिरपन नंबर में आता है कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या जो होती है वो कितना होती है? तो यहाँ पर जो है पांच सौ बावन हो सकती है, पांच सौ पैंतालीस हो सकती है, पांच सौ जो है यहाँ पर पच्चीस हो सकती है या फिर पांच सौ पचास हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए, लोकसभा की अधिकतम सदस्य की संख्या जो होगी वो कितना होगा? तो तिरपन का जवाब हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर आपके यहाँ पर पांच सौ बावन हो सकती है, ऑप्शन नंबर जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है सही बच्चे को? चलिए आगे बढ़े, जल्दी से बताइए आप लोग फटाफट से, यहाँ पर जो है सही बच्चे को आंसर करना है जी, ओके। तो यहाँ पर अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर चौवन नंबर में सवाल आता है कि लोक लेखा समिति के में होते हैं, लोक लेखा समिति में जो होते हैं वो क्या होते हैं जी? तो चौवन का जवाब हो जाएगा आपका राइट आंसर यहाँ पर, ठीक है। पंद्रह सदस्य लोकसभा से होते हैं, ठीक है, सात सदस्य जो है राज्यसभा से होते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल यहाँ पर जो है आता है पचपन नंबर में कि अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने का अधिकार जो है वो किसे है? राज्यों के पास है कानून बनाने का अधिकार, केंद्र एवं राज्यों के पास, या फिर जो है केंद्र के पास, या फिर किसी के पास नहीं। तो बच्चों यहाँ पर जवाब क्या लगाएंगे आप लोग, जल्दी से आप लोग जवाब लगाइएगा, जल्दी जल्दी फटाफट से आंसर बताइएगा आप लोग यहाँ पर, है ना। तो आप लोग का जो है पचपन नंबर में जो जवाब आएगा आपका वो आ जाएंगे आपके यहाँ पर केंद्र के पास होता है, ठीक है, केंद्र जो है सेंट्रल लेवल के पास जो है सेंटर के पास होता है, ऑप्शन नंबर सी वाला आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा आप लोग यहाँ पर, सवाल जो है छप्पन नंबर में कि भारत में किस आधार पर नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, निश्चित निवास, विवाह, सरकारी सेवा या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो बच्चों यहाँ पर जो जवाब होंगे निश्चित निवास, कुछ समय तक आपके जो है ईयर लगभग जो है पांच या फिर जो है छह साल तक का जो है भारत में रहना पड़ेगा, किसी और देश से आए हैं तो तभी जो है उनको क्या मिलेगा, नागरिकता प्राप्त होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए वाले आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। बाकी यहाँ पर नया नया कानून बनते रहता है इसके विषय में, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग जो है थोड़ा सा विस्तार में जानेंगे सब्जेक्टिव वाला क्वेश्चन में, ठीक है। <clears throat> अगला सवाल संतावन में आता है कि भारत के संविधान में पहला संविधान संशोधन किस वर्ष हुआ था, ठीक है। पहली बार जो संशोधन हुआ था पहला बार वो कब हुआ था, ठीक है, ये आप लोग को बताना है जल्दी से। सभी बच्चे बताएंगे उन्नीस सौ इक्यावन, बावन, तिरपन या फिर चौवन में हुआ था। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होंगे आपके, जल्दी जल्दी बताएंगे, सही बच्चे को आंसर करना है यहाँ पर। संतावन का जो जवाब होगा आपका यहाँ पर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी वन आपका यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर अंठावन नंबर में आता है कि नगर निगम स्थापित होने के लिए कम से कम कितनी जनसंख्या आवश्यक है, ठीक है। अगर नगर निगम बन रहा है तो उसके लिए जो है कितना जो है जनसंख्या यहाँ पर जो है जरूरी होता है। तो इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएंगे, तीन लाख से अधिक जनसंख्या होगा उस क्षेत्र का, या फिर जो है चार लाख से अधिक, पांच लाख, या फिर जो है सात लाख। जल्दी से जो है अंठावन नंबर सवाल का जवाब लगाएंगे आप लोग फटाफट से। इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा प्यारा बच्चा आपके यहाँ पर तीन लाख से अधिक, ठीक है, तीन लाख से अगर अधिक जनसंख्या है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है नगर निगम बनने का संभावना हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जवाब आपके क्या होंगे, ऑप्शन नंबर ए वाला करेक्ट आंसर। अगला सवाल उनसठ नंबर में आता है कि संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है, उन्नीस सौ इक्यावन का पहला संविधान संशोधन, या फिर जो है यहाँ पर उन्नीस सौ इकहत्तर का चौबीसवां संविधान संशोधन, उन्नीस सौ छिहत्तर का बयालीसवां संविधान संशोधन, या फिर उन्नीस सौ अठहत्तर का चौवालीसवां संविधान संशोधन। तो बच्चों यहाँ पर उनसठ का जवाब क्या है, जल्दी से बताएंगे आप लोग, फटाफट से आंसर बताइएगा जितने भी प्यारे बच्चे हैं जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे प्यारे बच्चे। तो यहाँ पर जो जवाब होगा उनसठ नंबर सवाल का जवाब ये हो जाएंगे प्यारे बच्चा आपका यहाँ पर राइट आंसर ये होगा उन्नीस सौ छिहत्तर में जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसके लिए जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर आ जाता है साठ नंबर में सवाल कि भारतीय राजनीतिक दलीय व्यवस्था को किस श्रेणी श्रेणी में जो है रखा गया है, ठीक है, दल एक दलीय व्यवस्था में, द्विदलीय व्यवस्था, बहुदलीय व्यवस्था, या फिर जो है यहाँ पर एकल दल प्रभुत्व व्यवस्था। तो साठ नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, जल्दी से बताएंगे आप लोग यहाँ पर राइट आंसर। चलिए बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी नाइस, काफी बच्चों का आंसर बहुत ही कमाल का, तो काफी बच्चे बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। साठ नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके राइट आंसर ये हो जाएंगे बहुदलीय व्यवस्था, ऑप्शन नंबर सी वाले आपके राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, क्लियर है सही बच्चे को। चलिए बहुत बढ़िया बच्चे, आगे बढ़े। चलिए और सवाल लेकर के आए आपके लिए, जल्दी से मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे। चलिए आप लोग का क्या सवाल है जी, जल्दी से बताइए, लेट हो गए हैं। अंशु कुमारी जी ओके, चलिए गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग, गुड अंशु जी, रघु कुमार जी गुड इवनिंग। चलिए और क्वेश्चन लाया जाए, जल्दी से बताइए, और क्वेश्चन जो है आप लोग को लिए, आप लोगों के लिए जो है लाया जाए यहाँ पर, या फिर जो है इतना ही जो है क्लास इन किया जाए, आप लोग जल्दी से मुझे बताएंगे एक बार। चलिए बहुत बढ़िया, तो यहाँ पर जो जवाब होगा आप लोग को बता चुके हैं, बाकी आगे चलते हैं इकसठ नंबर सवाल पे। सवाल यहाँ पर जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने समाज के समाजवादी प्रतिमान के बारे में कब संकल्प लिया था? तो उन्नीस सौ अड़तालीस के जयपुर अधिवेशन में, उन्नीस सौ पचपन के अवाड़ी अधिवेशन, उन्नीस सौ साठ के बंगलोर अधिवेशन, या फिर जो है यहाँ पर उन्नीस सौ चौंसठ के भुवनेश्वर अधिवेशन। जवाब लगाएंगे इकसठ नंबर सवाल का जो जवाब होगा बाबू यहाँ पर करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे, तो प्यारे बच्चे यहाँ पर जो जवाब होगा आपका सही उत्तर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर उन्नीस सौ पचपन के अवाड़ी अधिवेशन में, ठीक है, उन्नीस सौ पचपन के अवाड़ी अधिवेशन, ऑप्शन नंबर बी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपका यहाँ पर आ जाता है बासठ नंबर में कि धारा तीन सौ सत्तर का संबंध किस प्रदेश से है? तो आप लोग को बिल्कुल पता है जम्मू एवं कश्मीर, ठीक है, जम्मू और कश्मीर से जो है संबंधित है कौन, धारा तीन सौ सत्तर, ठीक है। यहाँ पर जवाब आपका क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका डी वाला बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर तिरसठ में आता है कि भारत में वर्तमान में कितने राष्ट्रीय दल हैं? राष्ट्रीय दल जो है यहाँ पर वो कितना है यहाँ पर आप लोग को बताना है जल्दी से। यहाँ पर चार होगा, पांच, छह या फिर सात हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर जो जवाब हो जाएंगे तिरसठ नंबर सवाल में इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका राइट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर सात, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल यहाँ पर चौसठ में कि छब्बीस जनवरी को हम बनाते हैं, आप लोग क्या मनाते हैं? छब्बीस जनवरी को हम लोग क्या मनाते हैं जी? तो आप लोग को पता है गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, स्वतंत्रता दिवस के रूप में, शिक्षक दिवस या फिर झंडा दिवस। तो आप लोग को पता है गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं छब्बीस जनवरी को, ठीक है, छब्बीस जनवरी, ओके। और जो स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं वो पंद्रह अगस्त को मनाते हैं, ठीक है। और आप लोग बताइए शिक्षक दिवस कब मनाते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। झंडा दिवस कब मनाते हैं ये भी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे जल्दी से। कुसुम कुमारी जी बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं, सवाल देखिए पैंसठ नंबर सवाल है आपका यहाँ पर, जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू का देहांत कब हुआ था, ठीक है, यानी मृत्यु कब हुआ था। आप लोग बताएंगे कि जवाहरलाल नेहरू जी का मृत्यु मृत्यु जो है कब हुआ था, देहांत कब हुआ था। सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ, तीस मई उन्नीस सौ चौंसठ, सत्ताईस मई उन्नीस सौ साठ या फिर अट्ठाईस मई उन्नीस सौ अड़सठ। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएंगे आपके? पैंसठ नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा बाबू राइट आंसर यहाँ पर सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर छियासठ नंबर में आपका आता है, जिसमें आपसे पूछा गया कि भारत विविधता में एकता का देश है, किसने कहा ये बात? तो जल्दी से बताइए, गांधी जी ने कहा, नेहरू जी, सुभाष चंद्र बोस या फिर सरदार पटेल जी। सही बच्चे आंसर करेंगे। जो बच्चे अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया बाबू जल्दी से आप लोग लाइक कीजिए, आपका लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है। तो सही बच्चे जल्दी जल्दी लाइक करेंगे। जो बच्चे नए हैं इस क्लास में, सही बच्चे इस क्लास को जो है एक बार शेयर करेंगे अपने प्यारे मित्रों के साथ। जो बच्चे अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप जरूर से ज्वाइन कर लेंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर नहीं ज्वाइन कर पाते हैं तो यहाँ पर एक नंबर देखिए seven six six seven six seven one three double zero, ठीक है। इस नंबर पे आप लोग व्हाट्सएप मैसेज करेंगे, ठीक है, तभी आप लोग को जो है ग्रुप का लिंक मिलेगा। और जितने भी प्यारे बच्चे हैं, छियासठ का जवाब क्या होगा बाबू? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा Nehru ji, option number B वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे, जिन्होंने कहा कि भारत विविधता में एकता का देश है, यानी इतना अंतर होने के बावजूद भी हमारा देश एकता पे निर्भर है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, सिक्सटी सेवन नंबर सवाल, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन के लिए जो है प्रावधान करता है, इसके बारे में बताइए। तीन सौ बीस, तीन सौ इक्कीस, तीन सौ बाईस या फिर तीन सौ चौबीस। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? मैं बता दूं आप लोगों को कि आपका जो लाइव क्लास का टाइम टेबल है, लाइव क्लास का जो टाइम टेबल है ये आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि आठ बजे सुबह से क्लास होता है, ये दस बजे तक होता है आपका क्लास सुबह में, और शाम में जो है चार बजे से आपके क्लास होते हैं और यहाँ पर लगभग जो है नौ से दस बजे तक आपका क्लास चलता है, ठीक है। तो आप लोग बढ़िया से जो है सारे क्लासेस कीजिएगा, इसी टाइमिंग पे आप लोग को सारा जो है सब्जेक्ट का क्लास के बारे में कहाँ पर पता चलेगा, तो व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप पे पता चलेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग को नंबर दे दिए हैं, उस नंबर पर आप लोग व्हाट्सएप मैसेज करके क्या करेंगे, आप लोग जो है व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिएगा और आप लोग को ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप लोग ज्वाइन कर लेंगे सभी ग्रुप को, ठीक है। तो यहाँ पर सिक्सटी सेवन नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे प्यारे बच्चे अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, ऑप्शन नंबर डी वाला करेक्ट आंसर है। आगे देखिए सवाल जो है अड़सठ नंबर में आता है कि उन्नीस सौ तीस में गांधी जी ने किस आंदोलन को आंदोलन की जो है शुरुआत की थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, स्वराज आंदोलन या फिर असहयोग आंदोलन। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होंगे, अड़सठ नंबर सवाल का जो जवाब होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे, सही बच्चे बताइएगा, ठीक है।
फटाफट से आप लोग यहाँ पर आंसर बताएंगे, ठीक है। अड़सठ नंबर सवाल का जो जवाब होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऑप्शन नंबर ए वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर 69 में आता है, यानी उनहत्तर नंबर सवाल में आता है आपका कि भारतीय अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था जो है वो किसे कहेंगे, तो निजी अर्थव्यवस्था को कहेंगे, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को कहेंगे, मिश्रित अर्थव्यवस्था को, या फिर जो है इनमें से कोई भी नहीं। तो बच्चे यहाँ पर सिक्सटी नंबर सवाल का जवाब क्या होगा जल्दी से बताएंगे। और आप सही बच्चे को टारगेट दिया गया था कि आप लोग जो है सही बच्चे बीस लाख सही बच्चे मिलकर के पूरा करेंगे, ठीक है। तो जितने भी बच्चे हैं आप लोग इस क्लास में सही बच्चे इस क्लास को जल्दी से जल्दी आप लोग लाइक करें फटाफट से, जो लाइक नहीं किए अभी तक, ठीक है जी। चलिए बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जो देख रहे हैं आप लोग बढ़िया से क्वेश्चन, इस प्रश्न का जो जवाब होगा आपका बाबू उनहत्तर नंबर सवाल में जो जवाब हो जाएंगे आपके काफी शानदार जो जवाब होगा आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था को कहेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था, तो ऑप्शन नंबर जो है सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। क्लियर है सही बच्चे को? चलिए बहुत ही बढ़िया। सूर्यकांत शर्मा जी वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए मोटिवेशन एस के वाई, जल्दी से आंसर बताइए बाबू। अगला सवाल सत्तर नंबर में आता है कि निम्नलिखित में से कौन एक संवैधानिक संस्था नहीं है? नीति आयोग, वित्त आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, चुनाव आयोग। बताएंगे सत्तर नंबर सवाल का जो जवाब होगा आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर ये क्या होंगे बाबू? तो इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएगा आपका राइट आंसर नीति आयोग हो जाएगा।